बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. आज मैं आप सबके साथ बेस्ट एवर chicken pakoda की recipe share करने जा रही हूँ और मैं इसे ऐसे ही बेस्ट एवर नहीं कर रही हूँ, ये सच में बहुत ज़्यादा मज़े का बनता है। आप मेरे कहने पे इसे एक बार तो ज़रूर ट्राई करिएगा। आप KFC वगैरह तो भूल जाने वाले हो इसे ट्राई करने के बाद, ये इतना ज़्यादा ये मज़े का बनता है, आप खुद को रोक ही नहीं पाओगे। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा Chicken. आप चाहे तो बोनलेस Chicken के बना सकते हो या फिर हड्डी वाले के भी बना सकते हो। मैंने यहाँ पर मिक्स लिए हैं, इसमें बोनलेस भी हैं, इसमें विद बोन भी है पीसेस। ये देखिए मैंने दोनों मिक्स करके लिए हैं। पकौड़े दोनों से ही बहुत ज़्यादा मज़े के बनते हैं, तो आप मिक्स करके भी ले सकते हैं या फिर आप चाहे तो सिर्फ बोनलेस पीसेस भी ले सकते हैं। मैंने ये हाफ़ के जी लिया है। इसमें एक चम्मच ऐड करेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट और इसमें एक टेबल स्पून जाएगा दही। दही आप देख सकते हैं बिल्कुल गाढ़ी है, बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए दही में। इसके बाद Lemon juice जाएगा, हाफ ऑफ Lemon juice है ये। अब हम इसमें ऐड करेंगे ये कुछ मसाले। तो यहाँ पर एक कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, वन फोर्थ टी स्पून लिया है मैंने काली मिर्च पाउडर और ये है Garam masala पाउडर लिया है मैंने हाफ़ टी स्पून, नमक लिया है टेस्ट के हिसाब से और ये है धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच और यहाँ पर मैंने लिया है ज़ीरा पाउडर, ये भी है एक छोटा चम्मच और ये है कुटी हुई लाल मिर्च। ये सारे मसाले हम इसके अंदर डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा अंडा। तो आधा अंडा आपको इस तरीके से डालना है कि एक अंडा लेकर आप इसे अच्छे से फेंट लें और फेंटने के बाद आप इसका आधा जो है इसमें ऐड कर दें। हाफ़ के जी Chicken में आधा अंडा जाएगा, मतलब एक के जी Chicken में एक अंडा जाता है। और जो ये आधा अंडा बच गया है इसका आप फ्राई ऑमलेट कुछ भी बना के खा सकते हैं, आपकी मर्ज़ी। इसके बाद इसमें जाएगी हरी वाली चटनी जो हमारे घर पे हमेशा इजीली अवेलेबल होती है। धनिया पुदीने की जो चटनी होती है ना, वही है ये एक चम्मच। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये जो पकौड़ा है ना, chicken pakoda, इसे बनाने के लिए आपको कोई भी ऐसे INGREDIENTS नहीं चाहिए जो आपके घर पे या फिर आपको मार्केट में भी ना मिले, आपको मुश्किल से उसे अरेंज करना पड़े। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ और बहुत ही आसानी से ये बन जाता है और मतलब KFC से भी बेस्ट है। जब आप ट्राई करोगे तो आपको पता चलेगा। और यहाँ पर मैंने इसमें डाला है Corn starch, डेढ़ टेबल स्पून है ये, वन पॉइंट फाइव टेबल स्पून, आप डेढ़ से दो टेबल स्पून डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और अब आप इसे घंटा, दो घंटा, आधा घंटा, जितना भी आपके पास टाइम है आप इसे मैरिनेट करके छोड़ दें। उसके बाद फ्राई करें तो बहुत ज़्यादा मज़े का बनता है। तो बस ये गर्मा गर्म तेल में मैंने यहाँ पर सारे पीसेस डाल दिए हैं और डालने के बाद आपको इसे दो मिनट के लिए छोड़ देना है, जिससे कि इस पर जो मसाले लगे हैं ना वो गर्म तेल में अच्छे से कुक होकर चिपक जाएँ। अगर आप इसे तुरंत छेड़ने लगोगे, पलटने लगोगे तो हो सकता है मसाले इसके ऊपर से हट जाएँ, मसालों की कोटिंग। तो आपको तेल में डाल के दो मिनट के लिए छोड़ना है, उसके बाद इसे पलटना है और इसे फ्राई करना है। पाँच से सात मिनट में ये अच्छे से फ्राई हो जाते हैं, चाहे हड्डी वाले पीसेस हो चाहे वो बिना हड्डी वाले हो। बिना हड्डी वाले तो और जल्दी कुक हो जाते हैं। तो बस यहाँ पर ये देखिए सारे Chicken के पीसेस को मैंने फ्राई कर लिया है, अंदर तक ही अच्छे से पक गए हैं, बहुत ज़्यादा जूसी और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं।
इस टाइम ये देखिए।
देखिए काफ़ी गर्म है, मेरे से पकड़ा भी नहीं जा रहा है। तो ये देखिए अंदर तक ही अच्छे से बिल्कुल कुक हो गए हैं, बहुत ज़्यादा जूसी और बहुत ज़्यादा टेस्टी है।
और इस पकौड़े का जो बेस्ट कॉम्बिनेशन है वो है दही वाली हरी चटनी। सिंपली आपको हरी चटनी में दही को थोड़ा सा डाल के मिक्स करना है और बस इसके ऊपर आप नींबू निचोड़े और इस चटनी के साथ इसका मज़ा ले, बहुत ज़्यादा ये मज़े का बनता है। तो आपको भी इसे लाजमी ट्राई करना है और अपने फीडबैक में साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।